Word of the day anxiety. Spelling है A N X I E T Y, it is anxiety. और यहाँ पर anxiety का मतलब होता है चिंता, भय और अनिश्चितता की भावना। यानी जब हम किसी बात को लेकर परेशान होते हैं, चिंता करते हैं या डर जाते हैं, या फिर हमें इस बात का डर हो जाता है कि भविष्य में क्या होगा, तो इस तरह से इस सिचुएशन को हम कह देते हैं anxiety. और दोस्तों, english grammar में पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंतर्गत anxiety वर्ड एक नाउन वर्ड है। जी हाँ, इसे sentences में as a noun word use किया जाता है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा कि anxiety वर्ड की मीनिंग क्या होती है। चलिए अब इस पर्टिकुलर वर्ड को हम sentences में यूज़ करके देख लेते हैं। So we have use in sentences. पहला सेंटेंस आपके सामने है, My sister was waiting for me at the airport with anxiety. यानी मेरी बहन चिंता के साथ एयरपोर्ट पर मेरा इंतज़ार कर रही थी। यानी जब तक उसने इंतज़ार किया उसे चिंता ही हो रही थी। अब देखिए यहाँ पर हमने चिंता, भय, इसके लिए हमने यहाँ पर anxiety वर्ड का यूज़ किया है। अब देख लेते हैं सेकंड सेंटेंस जो कि आपके सामने है। There is lot of anxiety among the youngster who couldn't get job. यानी नौकरी नहीं मिलने से युवाओं में काफ़ी बेचैनी है, काफ़ी चिंता है। अब देखिए यहाँ पर फिर से मैंने anxiety वर्ड का यूज़ किया है। यानी जब आप भविष्य को लेकर किसी तरह से बेचैन होते हैं, चिंता करते हैं, भय करते हैं, तब इस कंडीशन के लिए आप anxiety वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं इस वीडियो का लास्ट सेंटेंस anxiety वर्ड को यूज़ करते हुए जो कि आपके सामने है। Nowadays people are living with extreme levels of anxiety. यानी आजकल लोग अत्यधिक चिंता के साथ जी रहे हैं। अब इस सेंटेंस में भी मैंने चिंता के लिए, भय के लिए, बेचैनी के लिए, मतलब इन अर्थों में anxiety वर्ड का यूज़ किया है english में। तो जी ये तो है आज का word of the day anxiety. I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू वर्ड के साथ। तब तक के लिए keep learning, keep smiling and keep watching my channel. Thank you so much.